हम उत्तर पूर्व की बात कर रहे थे और पूर्व की बात कर रहे थे, तो आ, मैंने आपसे पूछा था कि ये Manipur में जो किस्सा हुआ है उसकी वजह से क्या आ, उत्तर पूर्वी राज्यों में और पूर्व के राज्यों में पॉलिटिकली क्या बीजेपी पर असर पड़ेगा?
देखिए, Manipur में जो घटना हुई, मैं उसको वो चिंताजनक विषय, वो नहीं होनी चाहिए था, इसमें से कोई, उसमें उसको स्वीकार करने में कोई द्विधा नहीं है। लेकिन मैं अगर आपको मैं याद दिलाऊं, पूर्वोत्तर राज्य में, पूर्वोत्तर राज्य में और बिहार जैसे राज्यों में लंबे समय तक विभिन्न कारणों से सामाजिक तनाव बना रहा, लेकिन धीरे-धीरे सारे की समाधान की ओर हम बढ़ चुके हैं, समाधान हो चुका है। लेकिन जो सामाजिक बनावट के अंदर कुछ फॉल्ट लाइन है, ये सिर्फ निकट की फॉल्ट लाइन नहीं है, कुछ फॉल्ट लाइन तो सदियों का है।
हम्म। हम्म।
ये कभी-कभी कुछ छोटे से चिंगारी एक बड़ा रूप ले लेता है। अभी तो Manipur को अगर मैं घटना करके करूं तो उसकी चिंता करते हुए मैं कहूं, मैं इसको कोई जस्टिफिकेशन नहीं कर सकता हूं, लेकिन जो रिकॉर्ड्स आप लोगों ने दिखाई है उसमें से हमने तो उसकी भरपूर चिंता किया, ये नहीं होनी चाहिए था।
हम्म। तो क्या अगर चीफ मिनिस्टर को अगर हटाया जाए तो क्या उससे लोगों में जो गुस्सा है, जो तनाव है, क्या वो कम हो सकता है? और वहाँ पर प्रेसिडेंट्स रूल क्यों नहीं होता?
देखिए, दिल्ली में बैठ के इस विषय की ग्राउंड रियलिटी को हम समीक्षा ना करें।
हम्म।
वहाँ ग्राउंड रियलिटी और कुछ है। समाज जब किसी भी कारण से थोड़ा आक्रोशित होता है, आक्रोश सिर्फ एक तरफ का नहीं होता है, दोनों तरफ से आक्रोश होता है। उस समय में हम जितना मर्यादा से हो सकता है उसको थोड़ा संभालना चाहिए, उस संभाल की प्रक्रिया चल रही है।
हम्म। जो नेडा बना था क्या वो सक्सेसफुल रहा है? आपने कहा था कि समाज में इन these areas जो फिशर्स होती हैं, जो डिविजन्स होती हैं, उसको बंद करने के लिए and to bring about some kind of a cooperative in North East, NEDA बना था पॉलिटिकली। अब क्या वो नेडा सक्सेसफुल रहा है या नहीं?
देखिए, नेडा तो एक पॉलिटिकल फोरम था पार्टी का, लेकिन मैं आपको कहूँ नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल इस बीच में अपना गोल्डन जुबली भी मनाया है।
हम्म हम्म हम्म
स्वयं प्रधानमंत्री जी वहाँ गए थे, तमाम गृह मंत्री तथा तमाम नेतृत्व वहाँ पहुँचे थे, राज्य के मुख्यमंत्री पहुँचे थे।
हम्म।
मैं अगर नॉर्थ ईस्ट को मैं भी पिछले नौ साल में कई बार प्रवास किया हूँ। आज नॉर्थ ईस्ट में प्रगति अपने चरम पे है। पिछले दिनों में नॉर्थ ईस्ट के बारे में सिर्फ हमने लिप सर्विस किया, लेकिन नॉर्थ ईस्ट की इकोनॉमी बढ़े, नॉर्थ ईस्ट के अंदर इन्वेस्टमेंट बढ़े, नॉर्थ ईस्टों की बच्चों की, नौजवानों की आकांक्षा पूरा हो, इसमें आज हिमालय जैसे काम किया जाए हर एक राज्यों को अगर मैं गिनाऊं, रेल में, एयरवेज में, रोड कनेक्टिविटी में, इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग में, लोकल एग्रीकल्चर को फूड प्रोसेसिंग के साथ जोड़ने में, हैंडलूम हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट को एक मार्केट देने में, वहाँ की टैलेंट को, बहुत टैलेंटेड लोग उधर है, उसको एक National प्लेटफॉर्म देना, ये सारे में नॉर्थ ईस्ट में पिछले 75 सालों में जो अनुभव नहीं किया था, पिछले दो चार सालों में उस प्रकार के अनुभव और उसकी ऑन रिकॉर्ड प्रमाण भी आ रहा है।
जब आ, आप उड़ीसा से हैं, उड़ीसा का जो politics है, क्या वो वेस्ट बंगाल और नॉर्थ ईस्ट के politics से अलग है या फिर is there is it the same kind of thing?
देखिए, मैं देश की politics को पूरा देश में एक मानता हूँ। उस politics की एक मूल शर्त होता है विश्वास करना, मूल शर्त होता है कि भरोसा करना। जिस जिस लीडरशिप को जब भी जब भी ये दो तीन बिंदुओं पे ज़्यादा नंबर मिले हैं, वो नेतृत्व किया है। आज मैं बड़े दायित्व के साथ कह सकता हूँ कि वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हो, बंगाल हो, उड़ीसा हो या पश्चिम के देश हो, राज्य हो या उत्तर की राज्य हो या दक्षिण के राज्य हो, आज भरोसा प्रधानमंत्री जी के ऊपर सबसे सर्वाधिक है। तो politics ऐसे ही होगा।
जो हमारे यंग व्यूअर्स हैं, जब भी मैंने किसी मंत्री को यहाँ पे इंटरव्यू किया है, बहुत से लोग ये पूछना चाहते हैं कि जब आप ब्यूरोक्रेसी के साथ काम करते हैं तो is there some kind of a resistance, specially जब इलेक्शन से पहले वाले कुछ महीने होते हैं, is there a resistance, do P does the bureaucracy feel शायद ये वापस नहीं आएंगे, शायद कांग्रेस आ जाएगी, शायद कोalition कोई और आ जाएगी, तो जो अ, अ, तालमेल होता है ब्यूरोक्रेसी और पॉलिटिकल लीडरशिप का, क्या वो टूट जाता है इलेक्शन से पहले?
नहीं, मैं नहीं मानता हूँ। देखिए, ब्यूरोक्रेसी हमारे सिस्टम की एक बहुत इम्पोर्टेंट पिलर है, एग्जीक्यूटिव, जो हमारी संवैधानिक व्यवस्था बनी है आज़ादी के उपरांत संविधान सभा ने जो तीन पिलर्स बनाया समाज चलाने के लिए, निर्वाचित प्रतिनिधि, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव, एग्जीक्यूटिव यानी ब्यूरोक्रेसी, जुडिशियरी यानी न्यायपालिका, लेजिस्लेटिव, जुडिशियरी एंड एग्जीक्यूटिव।
हम्म।
हमारी देश की एग्जीक्यूटिव एक मजबूत स्तंभ है, वो कभी अनप्रोफेशनल काम नहीं करता है।
हम्म।
जब लेजिस्लेटिव अनप्रोफेशनल काम नहीं करेगा, क्या हम तो कोई गलत काम कहते ही नहीं, तो उनको आपत्ति किस चीज़ पे होगा। देश में हमें फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी nineteen twenty forty seven में ना आप होंगे ना मैं होंगे ना और कोई होगा, लेकिन उस लक्ष्य को अभी से काम करने में ब्यूरोक्रेसी तो आगे चल के काम कर रहा है।
हम्म।
सबके मन में देखो, प्रधानमंत्री जी ने एक नया परंपरा शुरू किया, टीम इंडिया की कल्पना किया।
नीति आयोग बनाया, प्लानिंग कमीशन को री ऑर्गेनाइज करके नीति आयोग किया, एक नया स्पिरिट जगाया जिसमें ब्यूरोक्रेसी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है। आप जानते हैं प्रधानमंत्री जी प्रति माह में भारत सरकार की प्रमुख सचिव, यानी जिस विभाग से वो काम जुड़ता है, और अन्य विभागों के सचिव काम ना जुड़े तब भी, और राज्य के सभी मुख्य शासन सचिवों को लेके छोटे मोटे प्रोजेक्ट तक का भी मॉनिटरिंग करते हैं।
हम्म।
प्रोजेक्ट जब साठ दशक में शुरू हुई थी, पचास दशक में शुरू हुई थी, सत्तर में हुई थी, प्रोजेक्ट होके चंद पैसा डाल के बंद हो गया था, उसको भी पूरा किया जा रहा है। क्या ऐसे अच्छे कामों को ब्यूरोक्रेसी कोऑपरेट नहीं करेगी?
हम ब्यूरोक्रेसी की बात करते हैं, एग्जीक्यूटिव की तो बात हो गई, लेजिस्लेचर की बात करते हैं। मानसून सेशन अभी चल रहा है और ऑपोजिशन कहती है कि आपकी पार्टी जो है वो डिबेट नहीं चाहती, वो पार्लियामेंट को फंक्शन नहीं करने देना चाहती क्योंकि डरती है डिबेट से।
देखिए, पार्लियामेंट के दोनों सदनों में कौन डर रहा है ये रोज दिख रहा है। सरकार सारा विषय के लिए चर्चा के अंदर तैयारी रखती है। कल भी मैंने राज्यसभा में बैठा था, चेयरमैन महोदय ने स्पष्ट रूप में कहा आपकी किसी भी विषय पे सरकार की ओर से रूल आधारित एक चर्चा, सरकार सहमत है, आप रूल आधारित चर्चा करो।
हम्म।
ये कोई बाजार नहीं है, कोई हाट नहीं है कि भाई मैं आया, मैं जो जोर से कहूँगा वो नीति बन जाएगा।
हम्म।
लोकसभा हो या राज्यसभा चलने के लिए रूल बुक है।
हम्म।
रूल बुक के आधार पे कौन प्रश्न उठा सकता है, किस किस विषय पे प्रश्न उठाया जा सकता है और उत्तर कौन देगा, इसकी व्यवस्था शुरू से ही है, पचहत्तर साल से है। और आप कहोगे कि नहीं हमारी सुविधा से उत्तर हो, ऐसा नहीं हो सकता है।
हम्म।
कल मेरा एक व्यक्तिगत अनुभव मैं कहता हूँ, कल मेरे विभाग के शिक्षा विभाग के चार प्रश्न थे राज्यसभा में, चारों प्रश्नकर्ता उपस्थित थे। एक प्रश्नकर्ता भारतीय जनता पार्टी के थे, उन्होंने प्रश्न पूछा और एक दो लोगों ने सप्लीमेंट्री पूछा, मैंने उत्तर दिया उस डीन के अंदर भी रिकॉर्ड में आया।
हम्म।
बाकी तीन प्रश्नकर्ता विपक्ष के मित्र थे, उन्होंने उपस्थित रहते हुए भी प्रश्न नहीं पूछा। मैं तो उत्तर देने के लिए तैयार था। तो इसको क्या कहा जाएगा? चर्चा कौन नहीं चाहता है, चर्चा से कौन भाग रहे हैं? जब मुद्दे नहीं होते के लिए
पर चर्चा वो Manipur पे चाहते हैं ना, वो कहते हैं कि प्रधानमंत्री आने चाहिए।
वो रूल बुक में होनी चाहिए ना। रूल के आधार पर चर्चा कहीं हुई है क्या पिछले दिनों में?
हम्म।
नॉर्थ ईस्ट में अनेकों घटना हुई है, किसी ने वहां तक कभी गया ना इधर कोई उत्तर दिया।
हम्म।
जो लोग ना कभी वहां पहुंचे थे ना उत्तर दिए थे, आज वो मुखिया बन के घूम रहे हैं। नया स्टैंडर्ड्स उनकी सुविधा पे हो जाएगा क्या?
हम्म।
जो रूल्स में लिखा है वही होगा।
तो ये एक सिस्टम ब्रेकडाउन नहीं हो गया है सर कि लेजिस्लेचर जो है वो फंक्शनिंग ही नहीं रहा, और उत्तरदायित्व तो आपकी पार्टी का बनता है क्योंकि आप ट्रेजरी बेंचेस में हैं।
बिल्कुल, हम इसलिए धैर्य के साथ हम तो चलाना चाहते हैं।
हम्म।
कोड ऑफ कंडक्ट के थ्रू चलाना चाहते हैं।
हम्म।
पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी चलता है मर्यादा से,
हम्म।
अपने संस्कारों से, अपने परंपराओं से।
हम्म।
अगर उसको कोई डेमोक्रेसी में तोड़ना चाहेगा, उसकी नाम पत्रकारों ने लिखा है अराजकता, एनर्की।
हम्म।
आज विपक्ष की कुछ मित्र, सब नहीं है ऐसा, हम देख रहे हैं पार्टी के अधिकांश लोग, विपक्ष के अधिकांश पार्टी के लोग जो सामान्य एमपी है, अनुभवी एमपी, वो चाहते हैं चर्चा हो, फॉर्म पे चर्चा हो, लेकिन एक दो लोगों को खुश करने के लिए कांग्रेस पार्टी में होड़ लगी है और एक दो पार्टी में होड़ लगी है।
हम्म। हम्म।
क्यों? जिनकी मन में पाप है, जिनको कई सारा चीज छुपाना है, कई सारे इंक्वायरी के अंदर जिनके नाम है, वो नॉर्मलसी नहीं चाहते हैं संसद सत्र कायोस में चले जाए, ये उनकी षड्यंत्र है।
सो आप कहते हैं कि Manipur के बारे में उनके मन में कोई सवाल नहीं है, पर वो सिर्फ अपने आप को बचाव के लिए कर रहे हैं बिकॉज ऑफ पर्सनल इंटरेस्ट.
वो, वो जो, वो जो दिख रहा है वो तो कोई आइसोलेशन में तो नहीं हो रहा है ना, वो तो कैमरा के अंदर हो रहा है, सब लोग उसको देख रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको चर्चा में क्या आपत्ति है?
हम्म।
रूल बुक हमने ने तो नहीं बनाया, रूल बुक तो बनी बन के है और उसी में से चलते आए हैं, आप उसी में से भी चलो, और आप भी तो सत्ता में रहे। ये घटना पहली बार तो नहीं हुआ है इस प्रकार की, दुखद है, हमें कोई उसमें से, हमें शर्मिंदगी भी है, हम उसमें दुखी और दायित्व लेना चाहते हैं और उसमें जो उत्तरदायी बनेगा उसको पूरा भी करना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन आप, आपके समय में आपने क्या किया था? डबल स्टैंडर्ड्स कैसे होगा?